आपको पता है कि आप अपने WhatsApp से भी अब किसी को पेमेंट कर सकते हैं। जैसे आप फ़ोनपे से करते हैं, आप पेटीएम से करते हैं या अदर कोई ऐप से पेमेंट करते हैं, आप अपने WhatsApp से भी किसी को पेमेंट कर सकते हैं। क्यूआर कोड scan करके पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई आईडी से पेमेंट कर सकते हैं, फ़ोन नंबर डाल के पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक अपने WhatsApp में ये पेमेंट फीचर एक्टिवेट नहीं किया है तो ये वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस कंप्लीट प्रोसेस कि आप अपने WhatsApp से किसी को पेमेंट कैसे भेज सकते हैं, क्यूआर कोड scan करके पेमेंट कर सकते हैं या फिर किसी को ऐसे मोबाइल नंबर से भी भेज सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से करूंगा एक रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Mantu Online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। WhatsApp में फ़ोनपे की तरफ पैसे भेजने के लिए आपको सो सबसे पहले आपको अपने WhatsApp में पेमेंट फीचर को एक्टिवेट करना होगा। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे WhatsApp से आप किसी को पेमेंट कर सकते हैं। इसमें पेमेंट फीचर एक्टिवेट करने के लिए क्या करना है हमें, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको अपना WhatsApp खोल लेना है। देखिए मैं अपना WhatsApp खोल लेता हूँ और यहाँ पे देखिए WhatsApp खुल के आ गया। और यहाँ पर आप कोने में थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए मैंने थ्री डॉट पे क्लिक किया। यहाँ पर देखिए नीचे में आ रहा है पेमेंट, पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको इस पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए मैंने यहाँ पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक किया और यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आप लिखा हुआ है पेमेंट मेथड, हमें इस पर क्लिक करना है। हमें पेमेंट मेथड पे क्लिक किया हमने। अब यहाँ से हमें अपना बैंक सेलेक्ट करना है, जिस बैंक में हमारा अकाउंट है और जो हमारा WhatsApp में मोबाइल नंबर लिंक है उसी से वही नंबर हमारा बैंक में भी लिंक होना चाहिए। तो चलिए ये देखिए मैं, मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेलेक्ट कर लिया हूँ और यहाँ से हमें अपने मोबाइल नंबर को वेरीफाई कराना होगा अकाउंट से, तो हमें थोड़ा सा वेट करना होगा इसके लिए। देखिए ये वेरीफाई हो रहा है, थोड़ा सा हमें वेट करना है। देखिए ये खुल के आ गया। यहाँ पर लिखा हुआ है सेटअप कंप्लीट हो गया हमारा, हमारा जो पेमेंट मेथड था वो एक्टिव हो चुका है। यहाँ से हमें सिंपली डन कर देना है। ये हमने डन कर दिया। अब हम यहाँ से किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं WhatsApp से। पेमेंट कैसे करना है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर न्यू पेमेंट का ऑप्शन आया है, यहाँ पर नीचे में आप देख सकते हैं और यहाँ पर आपका क्यूआर कोड आया होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये क्यूआर कोड है। यहाँ से आप किसी से पैसे ले सकते हैं अपने क्यूआर कोड से।
ठीक है। और यहाँ से फिर हमें बैक आ जाना है सिंपली, और यहाँ पर हमें आप लोग को पेमेंट करके मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से देखिए न्यू पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे। देखिए मैंने न्यू पेमेंट पे क्लिक किया और यहाँ से जो भी आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट होंगे वो आ जाएंगे। पर इसमें जो कॉन्टैक्ट आपका WhatsApp में जो भी अपना फीचर अपडेट कर रखा होगा उसी को आप कॉन्टैक्ट से पैसे भेज सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ से अगर आप क्यूआर कोड scan करके भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए ऊपर में क्यूआर कोड scan का लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप किसी भी क्यूआर कोड को scan करके पे कर सकते हैं। यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ़िलहाल हमें फिर से न्यू पेमेंट पे आना है। फ़िलहाल मैं आप लोगों को यूपीआई आईडी से पेमेंट करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर सेंड टू यूपीआई आईडी है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर हमने यूपीआई आईडी पे क्लिक किया और यहाँ से हमें अपना यूपीआई आईडी डालना है। चलिए मैं अपना एक यूपीआई आईडी डाल लेता हूँ। आप देख सक, मैं आपको यूपीआई आईडी डाल के बता देता हूँ। देखिए ये मैंने यूपीआई आईडी डाल लिया। अब हमें इसको वेरीफाई करना होगा, तो चलिए मैं यहाँ से वेरीफाई कर देता हूँ इसको। थोड़ा सा वेट कर लेना है हमें। और देखिए ये वेरीफाई हो गया। जो यूपीआई आईडी मैंने डाला था वो, जो यूपीआई आईडी मैंने डाला वही बैंक अकाउंट लिंक जो यूपीआई आईडी था उसका नाम भी आगे यहाँ पर देख सकते हैं आप। अब हमें इसको पे करना है, तो चलिए मैं इसको फ़िलहाल में आपको, आप लोगों को दिखाने के लिए मैं एक रुपये डाल के पे करके दिखा देता हूँ आपको। देखिए ये मैंने पैसे डाले और यहाँ से हमें क्लिक करना है और यहाँ पे हमें अपना यूपीआई पिन डालना है, जैसे कि आप फ़ोनपे में डालते हैं। देखिए पिन डालने का ऑप्शन आ गया। यहाँ से हमें सिंपली अपना यूपीआई पिन डाल लेना है। देखिए ये मैंने अपना यूपीआई पिन डाल लिया। थोड़ा सा वेट करना है हमें। देखिए ये प्रोसेसिंग हो रहा है, थोड़ा सा वेट करना है हमें। और देखिए ये कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हैं ऊपर में ये देखिए डेट टाइम सब लिखा हुआ है यहाँ पर, और ये पेमेंट जो है हमारा वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। तो आपने देखा कि बहुत आसानी से आप अपने WhatsApp में पेमेंट फीचर अपडेट कर सकते हैं और आप किसी को WhatsApp से भी पेमेंट कर सकते हैं और WhatsApp से भी पैसे भेज भेज सकते हैं किसी के बैंक अकाउंट में भी और किसी के नंबर पे भी। पर नंबर पे भेजने के लिए आप सबसे पहले यहाँ बैक आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ये तो यूपीआई आईडी से मैंने दो बार इनको पेमेंट करी है। अगर आपको नंबर पे भेजना है तो यहाँ से हमें न्यू पेमेंट पे आना है और कोई भी नंबर आपको सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए मैंने ये नंबर सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर देखिए इन्होंने WhatsApp में अपना पेमेंट फीचर अपडेट नहीं किया हुआ है, तो यहाँ से हम इसको नोटिफाई कर देंगे। यहाँ से इनको नोट मैसेज दे देंगे एक, ताकि जब भी वो WhatsApp payment feature अपडेट करे तो मेरे पास भी मैसेज आ जाए, ताकि मैं उसको बाद में भेज सकता हूँ WhatsApp से सिर्फ कॉन्टैक्ट के थ्रू।
ठीक है, तो आपने देखा कि बड़ी आसानी से आपने अपना बैंक अकाउंट WhatsApp में लिंक कर लिया और WhatsApp से किसी को भी आप फ़ोन पे की तरह पैसे भेज सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और Mantu Online चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।